Revision start. Okay, तो रिवीजन के लिए हम लोग ये देखेंगे। ओके, तो इसमें पूरे चैप्टर का लिखा है। ओके, तो now Me and My Family. Okay, तो now first getting to know me. Okay, मतलब my name, तो आपका जो नाम है वो, बॉय और गर्ल, अगर आप बॉय हो तो बॉय, गर्ल हो तो गर्ल। ओके, my as मतलब आप कितने साल के हो वो, my class मतलब आप किस क्लास में पढ़ते हो वो, my school, okay, तो आपके स्कूल का जो नाम है वो, my address आप जहाँ रहते हो वहाँ। फॉर एग्जाम्पल मैं अभी बोल रही हूँ, okay, my name is Monica, I am a girl, I am a 25 years old, I study in 10th standard, I go to LP Savani Riverside School, my address is 28/2 Kanjinagar Ved. आप लोग ऐसा बोल सकते हो। ओके, तो now next my birthday, हम लोगों ने सीखा ना my birthday के बारे में। तो now my birthday में क्या आता है, डे वी आर बॉर्न, मतलब बर्थडे मतलब क्या कि जिस दिन हमारा जन्म होता है उस दिन को बर्थडे बोलते हैं। वेयर न्यू ड्रेस, तो हमारा बर्थडे होता है तब हम लोग क्या पहनते हैं, नया ड्रेस पहनते हैं। फिर क्या करता है, करते हैं इनवाइट फ्रेंड्स, फ्रेंड्स को इनवाइट करते हैं। फिर क्या करते हैं, cut a cake, cake cut करते हैं। फिर गिव चॉकलेट्स, क्या करते हैं, जो फ्रेंड्स आते हैं उनको चॉकलेट देते हैं। एंड गेट गिफ्ट्स, तो बर्थडे के दिन क्या हमको गिफ्ट्स भी मिलते हैं। तो बर्थडे के दिन हम लोग क्या करते हैं, नए कपड़े पहनते हैं, फ्रेंड्स को इनवाइट करते हैं, केक कट करते हैं, चॉकलेट देते हैं और गिफ्ट्स हम लोग को मिलते हैं। अभी now my favourite things, मतलब आपको जो चीज़ करना अच्छा लगता है उसको my favourite things बोलते हैं। Now what we like to do, मतलब आपको क्या करना अच्छा लगता है। सिंग मतलब गाना, डांस मतलब डांस करना, स्विम मतलब तैरना, प्ले मतलब खेलना। इनमें से आपको जो अच्छा लगता है वो आपको बोलना है। Okay, now my favourite fruit, तो आपको कौन सा फ्रूट अच्छा लगता है। ओके, मैंगो, बनाना, कुछ जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप बोल सकते हो। Now my favourite toy, तो आपका फेवरेट टॉय क्या है, बारबी डॉल या जो भी कुछ है वो। My favourite cartoon character, तो आपका फेवरेट कार्टून कैरेक्टर क्या है वो आपको बोलना है। ओके, Now what parents do for us, हमारे पेरेंट्स हमारे लिए क्या करते हैं, ओके, वो हम लोग अभी सीखेंगे। केयर फॉर अस, क्या करते हैं, हमारी केयर लेते हैं, okay. Food, shelter, clothes, okay, मतलब खाना देते हैं, शेल्टर देते हैं और कपड़े देते हैं, ओके। हमारे, हमारे पेरेंट्स लाते हैं ना हमारे लिए, ओके। अर्न मनी, हमारे बच्चे के लिए, हमारे लिए पैसे कमाते हैं, okay. Take care of us, us when sick, okay, जब हम लोग बीमार होते हैं तब हमारी केयर करते हैं, ओके। प्ले विथ अस, हमारे साथ खेलते हैं। हेल्प अस विथ स्टडीज, हमें स्टडी में मतलब पढ़ाई में मेहनत हमको हेल्प करते हैं। Help us get ready for school, हमें स्कूल जाने के लिए भी हेल्प करते हैं। तो हमारे पेरेंट्स जो होते हैं वो हमारे लिए ये सब करते हैं। Now my family, okay, family made up of people who love each other. Family उन लोगों से बनती है जहां लोग एक दूसरे को लव करते हैं। तो फैमिली किससे बनती है? पीपल से, जहां पीपल एक दूसरे को लव करते हैं, okay. Father, mother, brother, sister, okay. Papa, mummy, भाई बहन से क्या बनती है? स्मॉल फैमिली बनती है। क्या बनती है? Small family, okay. तो ये पूरे चैप्टर का ये शॉर्ट में ये रिवीजन यहाँ दिया है, ओके। तो मैंने ये सब आपको एक्सप्लेन किया है। अभी हम लोग एक्सरसाइज देखेंगे, ओके, इसके रिलेटेड उसका रिवीजन करेंगे। Morning dear student, myself Monica Patel. I am going to teach you subject ENV chapter 1 Me and My Family. हम लोगों ने Me and My Family सीखा था, उसकी एक्सरसाइज भी हम लोगों ने की थी, लेकिन आज हम लोग फिर से उसका रिवीजन करेंगे, ओके। तो क्वेश्चन 1 है filling in the blanks. Now A, we should blanks always never fight with our brother and sister. हमें अपने भाई बहन के साथ साथ फाइट्स करनी चाहिए या कभी नहीं करनी चाहिए? तो नहीं, कभी नहीं करनी चाहिए। तो हमारा आंसर आएगा never. We should never fight with our brother and sister. Now B, father and mother are called blanks. Parents बोलते हैं या सिबलिंग्स बोलते हैं? मम्मी पापा को पेरेंट्स बोलते हैं, तो ये ऑप्शन पेरेंट्स आएगा, ओके। तो यहाँ पेरेंट्स का स्पेलिंग लिखें। Now C, our blanks brother and sister, father mother are called sibling. तो सिबलिंग किसको बोलते हैं? ब्रदर एंड सिस्टर को बोलते हैं या फादर एंड मदर को बोलते हैं? ब्रदर एंड सिस्टर को सिबलिंग बोलते हैं। Now D, the day we are born is called blanks. Birthday या हॉलीडे? जिस दिन हमारा जन्म होता है उस दिन को हम लोग क्या बोलते हैं? हॉलीडे बोलते हैं या बर्थडे बोलते हैं? बर्थडे बोलते हैं। तो यहाँ आंसर आएगा birthday. Now E, father mother brother and sister are called blanks. Family बोलते हैं या फ्रेंड्स बोलते हैं? मम्मी पापा भाई बहन को क्या बोलते हैं? फैमिली बोलते हैं। तो फैमिली आंसर यहाँ ब्लैंक्स में आएगा, ओके।
Question two, tick write the correct sentence, cross the wrong sentence. जो करेक्ट सेंटेंस है उसके सामने ये टिक करनी है, जो रॉन्ग है उसके सामने क्रॉस करना है। Now A, I keep my room clean and tidy. मैं अपना रूम क्लीन रखता हूँ। तो राइट आएगा, रॉन्ग आएगा, राइट आएगा। तो यहाँ हमें राइट करना है। Now B, I fill my water bottle on my own. मैं अपनी वाटर बॉटल अपने आप फिल करता हूँ। तो राइट आएगा, रॉन्ग आएगा, राइट आएगा। तो हम लोग इसमें राइट करेंगे। Okay, now C, I ate food by myself. मैं अपना खाना अपने आप खाता हूँ। ओके, तो क्या आएगा? राइट आएगा। Now D, I share things with other. मैं अपनी चीज़ें दूसरे दूसरे के साथ शेयर करता हूँ। तो राइट आएगा, रॉन्ग आएगा, राइट आएगा। Okay, now E, I help my mother at home. मैं अपनी मम्मी को घर पे हेल्प करता हूँ। तो ये राइट आएगा, रॉन्ग आएगा, राइट आएगा। ओके।